कितनी जादा बढ़ जाएगी और इसलिए नई राष्ट्रिय शिक्षा निती युवाओं को ये विश्वात दिलाती है कि देश अब पूरी तरह से उनके साथ हैं उनके हौसलों के साथ है। जिस आर्टिफिशल इंटलिजन्स के प्रोग्रेम को अभी लॉंच किया गया है। वो भी हमारे युवाओं को फ्यूचर ओरियेंटेड बनाएगा। AI-Driven Economy के रास्ते खोलेगा। शिक्षा में ये Digital Revolution पूरे देश में एक साथ आए। गाउं शहर सब समान रुप से Digital Learning से जुड़े इसका भी ख्यास ख्याल रखा गया है। National Digital Education Architecture यानी NDR और National Education Technology Forum NETF इस दिशा में पूरे देश में Digital और Technological Framework उपलब्द कराने में एहम भूमी का निभाएंगे। युवा मन जिस दिशा में भी सोचना चाहे। खुले आकास में जैसे उड़ना चाहे। देश की नई सिच्छा विवस्ता उसे वैसे ही आवसर उपलब्द कराएगी। साथियों, बीते एक वर्ष में आपने भी ये महसूस किया होगा कि राष्ट्रिय शिक्षानीती को किसी भी तरह के दबाव से मुक्द रखा गया है। जो ओपनेस पॉलिसी के लेवल पे हैं, वही ओपनेस टूडेंस को मिल रहे विकल्पों में भी हैं। अब स्टूडेंस कितना पड़े, कितना समय तक पड़े, ये सिर्फ बॉर्ड्स और उनिवर्सित नहीं तय करेगा। इस फैसले में स्टूडेंस की भी सहभागीता होगी। multiple entry and exit की जो व्यवस्ता आज शुरू हुई हैं, इसने स्टूडेंस को एक ही क्लास और एक ही कोर्स में जकडे रहने की मजबूरी से मुक्त कर दिया है। आधुनिक टेक्नलोजी पर आधारित, academic bank of credit इस सिस्टिम से इस दिशा में स्टूडेंस के लिए revolutionary चेंज आने वाला है। अब हर युवा अपनी रूची में, अपनी सुविधा से कभी भी एक स्टूड को चूच कर सकता है, छोड़ सकता है। अब कोई कोर्स सलेक्ट करते समय ये डर भी नहीं रहेगा कि अगर हमारे decision गलत हो गया, तो क्या होगा। इसी तरह, Structured Assessment for Analyzing Learning Levels यानी सफल के जरिये, स्टूडेंस के आकलन के भी बैज्ञानिक व्यवस्ता शुरू हुई है। ये व्यवस्ता आने वाले समय में स्टूडेंस को परिछा के डर से भी बुक्ती दढाएगी। ये डर जब युवा मन से निकलेगा, तो नए नए स्किल लेने का साहस, और नए नए इनोवेशन्स का नया दोर शुरू होगा। संभावनाए असिम बिस्तार होगी। इसलिए मैं फिर कहूँगा कि आज नए राष्ट्रिय शिक्षानिती के तहत, जो ये नए कारकव शुरू है, उनमें भारत का भाग्य बदलने का सामर्थ।